अमेरिका और पश्चमी देश कर सकते हैं रूस पर अटाक ये बड़ी खबर है सहयोगी देशों के साथ अमेरिका बना सकता है सैने गडबंदन सैने गडबंदन रूस पर कर सकता है एर स्ट्राइक तो बड़ी खबर आई है अमेरिका और सहीयोगी देशों के सेने गटबंदन को लेकर और सेने गटबंदन क्यों किया जा रहा है क्योंकि सेने गटबंदन रूस पर कर सकता है एर स्ट्राइक रूस और यूएस के तनाफपुन्ट सिती के बीच ये खबर कैसे बड़ी है और क्यों हम कह रहे हैं तीसरे विश्वयुद का काउंट डाउन इंफोमेशन वॉल का रुख करते वे यही इंफोमेशन अब आपके सामने रखेंगे क्योंकि बड़ी खबर सामने आई है जहां ये साफ हो रहा है कि किस तरीके से अमेरिका यॉरप जॉइंट ओपरेशन फोर्स को करेंगे तैयार इंफोर्टन इसमें ये भी है कि रूस के सेनेट ठिकानों पर फाइटर जेट से हमले की योजना को लेकर खबर आई है मिसाइलों से रूस की रणीतिक ठिकानों को ध्वस्त करने की योजना है साथी यॉरप में रूस के बढ़ते दखल से पश्मी देशों की जिस तरीके से चिंता बढ़ती जा रही है खबर ये है अमेरिका यॉरप रूस को पूरी तरीके से तबाह करने का प्लान बना रहे हैं रूस और चीन का गट जोड तोड़ने की क्या ये अमेरिका की कोशिश है इस बारे में भी सीधा सवाल होगा हमारे सयोगी थे लेकिन इस बीच संभावित अमेरिकी खत्रे पर रूस में भी चिर्चा को लेकर खबर आई है रूसी रणीती कार भी अमेरिकी हमले की आशंका जता रहे हैं और यूक्रेन के बाहने रूस पर पश्चमी हमले की आशंका है आपको बता दे रूस ज़र्मनी के खिलाफ भी रणीती बनाने में जुटा हुआ है इन तमाम आशंकाओं के बीच आखिर किस तरीके से अमेरिका रूस दुश्मनी के नया चाप्टर खुल रहा है उसी बारे में इंफोमेशन आपके सामने रखते हैं जा देखे किस तरीके से अमेरिकी थिंग टांक रूस को सबसे बड़ा दुश्मन मानते हैं यूक्रेन युद्ध के बाद रूस ने यॉरप पर दबाव बनाया है पुतिन की परमानू बॉम की धंकी के बाद समीकरण बदल गए हैं और यॉरप पर रूसी दबाव अमेरिकी हितों के खिलाफ है हलाकि यॉरप को सुरक्षित रखने के लिए अमेरिका रूस को टागेट कर सकता है अमेरिका का रूस पर हमला विश्वयुद कैसे बढ़काएगा मेरे सायोगी मनीश जा इस वक्त हमें जॉइन कर चुके है मनीश ये वाकिए चौकाने वाली खबर है और हैरानी इस बात की कि रूस खुद इस बात से वाकिफ है कि अमेरिका किस कदम पर आगे बढ़ने की कोशच में है बिल्कुल देखे ये दावा खुद रूस के रक्षा मंत्राले की तरब से किया गया है रूस का जो रक्षामंत्राले का स्ट्रेजिक मामलों का ओफिसियल मैगजीन है उसमें इस पर पूरा डिसकस किया गया है कि अमेरिका एक अपने सहयोगी देशों के साथ जॉइंट ऑपरिशनल फोर्स बना सकता है और उससे अचानक और बहुत तेज ग्लोबल स्ट्राइक कर सकता है रूस के खिलाब जिसमें फाइटर जेट का इस्तेमाल हो सकता है और तमाम पश्रिमी देश अपने अपने मिसाइलों का इस्तेमाल कर सकते है रूस के रक्षामंतराले का ये भी कहना है कि इस तरह के स्ट्राइक के जरीए कोशिस होगी कि रूस के जो एहम सेनी ठिकाने है उसको एक ही बार में एक सौट में तबाग कर दिया जाए अब अगर आप देखे कि क्या ये पॉसिबल है तो आप कंपेर करिए मेडियलिस्ट में जो हूती विद्रोयों के खिलाब अभी अमेरिका और सायोगी देश मिलकर ऑपरेशनल ऑपरेशन प्रॉस्परिटी गार्डियन चला रहे है कुल मिलाकर ये उसी तरह के गठबंदन की बात है क्योंकि अगर नाटो वनाम रूस होता है तो फिर नाटो के तीस से अधिक देश मजबूरी होगी कि सभी देशों को आकर लड़ना होगा लेकिन जब आप जॉइंट ऑपरेशनल फोर्स ऐसा गठबंदन मराते हैं तो फिर होकर रहेगा ये बात आपने जो कही है उसी आधार पर अगली बड़ी खबर को इंपुट रखना चाहेंगे क्योंकि रूस पर हमला हुआ तो होगा तीसरा विश्वयुद पश्रमी हमले पर रूस भी पलटवार करेगा और पुतिन पहले ही परमाणू बॉम की धंकी भी द कि किस तरीके से रूस पर हमले का प्लान किया जा रहा है तयार ग्राफिकल इंफरमेशन आपके सामने रूस पर यूएस करेगा हमला यही सबसे बड़ी खबर सामने आ रहे हैं और अब तीसरा विश्वयुद भी तैह है क्योंकि यूक्रेन युद के बीच रूस पर बड़ हमले के लिए नया सेने संगठन जिस तरीके से बनाया जा रहा है या बन सकता है सेने संगठन में अमेरिका और सायोगी देश जोईन फोर्स बनाकर एक साथ हमलों को अंजाम दे सकते हैं इस बीच आपको हम यह भी बता देते हैं विश्वयुद अगर हुआ तो कितने देश अमेरिका और कितने देश रूस के साथ खड़े हैं यह इन्फोमेशन इसलिए क्योंकि जिस तहास पर अपने सयोगी के साथ हम चर्चा कर रहे थे विश्वयुद वर्ल्वार 3 के काउंटडाउन की शिर्वात इसे क्यों माना जा रहा है और कौन किस के साथ है यह इन्फोमे यह वाकई पश्मी देशों की चिंता बढ़ाता आया है कि किस तरीके से हर लिहास से यह टेक्नोलोजी शेर करते हुए अपनी सेने ताकत को मनीश बढ़ा चुके हैं देखे इसमें कोई दोराय नहीं है कि रूस हो या फिर नाटो के जादातर देश इनके पास ऐसे हत्यार है कि उमें से हर देश चाहे तो पूरे धर्ती को कई बार खत्म कर सकता है तो वैसी स्तिती में अगर रूस और नाटो की लड़ाई होती है या रूस और तथाकती ती जॉइंट ऑपरेशनल फोर्स की लड़ाई होती है तो फिर वैसी स्तिती में दोनों में से कोई पक्ष हारना नहीं चाहेगा देखे अभी स्तिती क्या है रूस और यूकरेन की दो जर्मनी प्लान कर रहा था जिसका ओडियो लीक हुआ कि क्रीमिया के पुल को कैसे उड़ाये जाए तो संभावना ये बन रही है कि अमेरिका और कुछ सहयोगी देश सिधे इस युद्ध में कूदेंगे और अगर कूदेंगे तो आपने देखा कि प्रेजिडेंट पोतिन ने रूसी संसत को संबोधित करते हुए इस तरह से उन्होंने परमानू हतियार की इस्तेमाल की चेताव नहीं दिये तो दोनों पक्ष परमानू संपन है विनाश्त होनाता है ये तो बात है ही अब उसकी सुरवात कौन करेगा वैसे भी कहते हैं कि युद्ध आप सुनू करते ह खत्म कैसे होगा ये कोई नहीं जानता है तो अगर जॉइंट ऑपरेशनल फोर्स रूस पर हमला करता है तो फिर उसका परिणाम कितना भयानक होगा और क्या ये केवल रूस युक्रेन या यूरप तक सिमित होगा या पूरी दुनिया इसकी चपेट में आईगी ये बहुत कि यूरप और नेटो देश जिस तरीके से इसकी चपेट में आएंगे उस साधार पर रूस के खत्रे को ये दरकिनार भी नहीं करते हैं